So hi guys, I hope आप सब लोग बढ़िया होंगे। अक्टूबर का होने जा रहा है एंड। अक्टूबर के एंड में क्या होता है मार्केट में, नवंबर मंथ कैसा जाता है, कैसी रहती है मार्केट और क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हो नवंबर एंड दिसंबर मंथ के अंदर इस साल के अंदर। हम दोबारा आज जानेंगे, दोबारा से हिस्ट्री के अंदर देख के, क्योंकि क्रिप्टो के अंदर मैं आपको बारह बता चुका हूँ बहुत सिंपल पैटर्न चल रहा है, कोई भी टीए देखने की खास ज़रूरत भी नहीं पड़ी है आज तक मेरे को। उसका सबसे बड़ा रीज़न है मार्केट एक साइकिल को फॉलो कर रही है, उस साइकिल को अगर हम फॉलो कर ले तो वी कैन प्रेडिक्ट कि क्या होने वाला है मार्केट के अंदर। हर बार हम सही होंगे नहीं होंगे I really don't know, लेकिन जब तक सही है हो रहा है मार्केट उसी पैटर्न को फॉलो कर रही है, तो let us keep on following it. तो आज आप लोगों का सबसे बड़ा क्वेश्चन, कब हम बीटीसी का नया ऑल टाइम हाई देखेंगे, हम कब 75, 85, 100,000 डॉलर्स या उससे भी बियॉन्ड बीटीसी को जाता हुआ देखेंगे। आज उसके ऊपर हम बात करेंगे 2021 की हिस्ट्री के साथ कंपैरिजन करके और साथ ही साथ कंपैरिजन करके 2017 की हिस्ट्री के साथ, जहां पे दोनों हमने बुल सीजन देखे थे और दोनों को कंपैरिजन करके आज आपको बताऊंगा कि क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं आने वाले टाइम के अंदर। अभी तक सब कुछ सेम पैटर्न फॉलो हो रहा है। आप कह सकते हो हमारा जो सबसे बड़ा दुख का टाइम, सबसे हार्ड टाइम था, वो ऑलरेडी हमने सर्वाइव कर लिया है। नाउ इट इज़ टाइम, जहाँ पे अभी आपको ऑल्ट कॉइन बढ़ते हुए नहीं दिखाई दे रहे, शायद बहुत बड़ा एक रीज़न हो सकता है यूएसए का इलेक्शन, ट्रंप का यहाँ पे जीतना, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा मार्केट के अंदर मोमेंटम आ सकता है। अगर वो नहीं भी होता तो हमें काफ़ी कुछ चार्ट्स और पुरानी हिस्ट्री दिखाती है कि जनवरी के अंदर से ऑल्ट कॉइन रुकते ही नहीं हैं। कब तक वो बढ़ते हैं वो भी आपको बात करूंगा, उसके बाद हम एक और वीडियो में बात करेंगे। अगर आप लोग पूछना चाहेंगे हमें एग्जिट कब करना है इस सीज़न के अंदर जब मार्केट बढ़ रही होगी, हमें एग्जिट कहाँ पे करना है, उसके बारे में भी एक वीडियो के अंदर आंसर दूंगा। अगर आप कमेंट बॉक्स में पूछ रहे होगे कि yes we want to know when we exit after taking the profit. अभी मेरे को पता है आप में से काफ़ी लोग कहेंगे सर अभी तो प्रॉफिट हुआ ही नहीं, एग्जिट की बात क्यों कर रहे हो। फॉर श्योर हमारे को हर चीज़ के लिए प्रिपेयर रहना ज़रूरी होता है। That is why I am talking about preparation. हमारी आने वाले वक्त के अंदर अगर जो हमने चाहा है वो हमने अचीव कर लिया, तो अगर आपने अचीव कर लिया वो जाने में वक्त नहीं लगेगा अगर आपकी एग्जिट स्ट्रेटजी नहीं होएगी। तो अगर आप वो भी जानना चाहते हैं कब मैं एग्जिट करूंगा, दोबारा री एंट्री कैसे करेंगे हम, उसके बारे में भी हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अगर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में पूछा। फिलहाल जानते हैं बीटीसी नया ऑल टाइम हाई कब बना सकता है, नवंबर दिसंबर और लास्ट वीक जो अभी तो कुछ ही दिन बचे अक्टूबर के अंदर हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और जनवरी फरवरी के अंदर कैसा कुछ होगा कि मार्केट कब हमारे को ऑल टाइम हाई दिखाएगी, उसके बारे में चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर ट्रेडिंग व्यू के थ्रू जानते हैं और समझते हैं क्या कुछ हो सकता है। आपका काम फिलहाल वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बिकॉज जो कंटेंट, जो अल्फा कॉल्स, जो वीआईपी कॉल्स मैं आपको हमारे चैनल पे दूंगा, टेलीग्राम पे दूंगा, कोई और आपको नहीं दे पाएगा, बिकॉज काफ़ी सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन चीज़ें मेरे पास है और आती रहती है जो कि मैं अपनी कम्युनिटी के साथ हमेशा शेयर करता रहता हूँ। और एक बुल सीज़न के अंदर, इस बुल सीज़न में स्पेशली बिकॉज इस बार I am very well connected, तो बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे कि we will be able to make a lot of big profit together. चलते हैं फिलहाल कंप्यूटर स्क्रीन पे। आई उम्मीद करता हूँ मैं भाइयों कि आप लोगों ने वीडियो को अभी तक लाइक ज़रूर कर दिया होगा। सो हाय गाइस, टाइम को वेस्ट नहीं करते और बात करते हैं। फिलहाल चल रहा है B T C sixty eight thousand four hundred dollars. ये जो जोन है जो कि sixty eight thousand six hundred dollars का जोन है, थोड़ा सा यहाँ पे हमारे को रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि येस बी टी सी यहाँ पे ज़्यादा पुश नहीं कर पा रहा। लेकिन वेरी अगर हम बात करें अक्टूबर के लास्ट वीक्स की, तो हिस्ट्री के ऊपर चलते हैं तो लास्ट वीक क्लियरली दिखाती है 2021 का चार्ट। Let us go. और आपको एक चीज़ मैं आपको बता दूं दोबारा से, आपको समझने की जो कि ज़रूरत है, हर एक बुल सीज़न में दो बार ऑल टाइम हाई बनता है। इस बार ऑलरेडी एक ऑल टाइम हाई बन चुका है, उसके बाद अब दोबारा ऑल टाइम हाई बनेगा। तो इस बार थोड़ा सा इस चीज़ में चेंजेस है, लेकिन देखते हैं अगर हम पैटर्न सेम फॉलो कर रहे होंगे तो आपको मैं आने वाले वक्त में बताऊंगा कि हमें एग्जिट कब करना है, क्योंकि काफ़ी कुछ आपको सिमिलर चार्ट्स पे दिखाई दे जाएगा। अगर हम बात करें 2021 की साइकिल की, हमने sixty nine thousand dollars all time high देखा। और हम यहाँ पे अगर अक्टूबर की बात करें तो अक्टूबर के लास्ट वीक अगर हम बात करें तो ये आपके सामने है जो अभी डेट चल रही है ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर, जहाँ पे मार्केट पंप हुई और स्ट्रेट अवे हम चले गए 57 से 63,000, जो कि 10% का पंप था। उसके बाद मार्केट थोड़ी सी करेक्ट हुई और आप कह सकते हो क्लोजिंग हुई सिक्सटी वन थाउजेंड डॉलर्स पे, यानी कि लगभग लगभग 7% के करीब मार्केट बढ़ी इन दो दिनों के अंदर। लेकिन अगर हम यही बात करें 2017 के चार्ट के ऊपर, तो यही अक्टूबर के मंथ, यही दिनों के अंदर, लेट अस सी 25, और आप ये देख सकते हो यही सेम दिन 27, 28, जहाँ पे मार्केट सीधा 5700 से बढ़ के चली गई, लेट अस सी 6400 डॉलर्स तक, यानी कि यहाँ पे भी मार्केट ने 10% की ग्रोथ दिखाई इन अक्टूबर के लास्ट के कुछ दिनों के अंदर। अगर हम इस वक्त 10% की ग्रोथ की बात करें तो हम अपने ऑल टाइम हाई के आसपास हो सकते हैं, जो कि 74,000 के पास का है। हो सकता है ऐसा हमारे को देखने को मिल जाए, बिकॉज अक्टूबर मंथ यूजुअली 12-13% प्लस रहता है। अब उसके बाद इंपॉर्टेंट है हमारे लिए ये देखना, अब हमने ये चार साइकिल, जो 4 ईयर की साइकिल है उसके अंदर हमने सारा बियर सीजन देख लिया। अब अक्टूबर का जो मंथ है उसके बाद नवंबर जब आता है, स्ट्रेट अवे हमारे को नवंबर के अंदर हमेशा मोमेंटम मिलता है। नवंबर जो मंथ है वो ऊपर जाता है और इस मंथ के अंदर ज़्यादातर ऑल्ट कॉइन बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ते, लेकिन अगर बढ़ते हैं तो बहुत स्पीड में बढ़ते हैं। लेकिन येस, इट ऑल डिपेंड्स कि कितना बीटीसी बढ़ के स्टेबल हो गया है। नवंबर, उसके बाद दिसंबर का मंथ भी हमेशा अप रहा है। तो अब हमारे चांसेस जो है, अगर अक्टूबर का ये लास्ट की क्लोजिंग भी अच्छी होती है, नवंबर दिसंबर भी काफ़ी अच्छा रह सकता है। उसके बाद यूजुअली जो हमने देखा है जनवरी हमेशा अच्छा रहा है। दिसंबर के आपके जो लास्ट के दो वीक है वो हर बार मैंने देखा है कि वीक रहे हैं, क्योंकि उसके अंदर सबसे बड़ा रीज़न होता है हॉलीडेज़ का, क्रिसमस का और लोगों का छुट्टियों पर चले जाना। ये दो वीक के अंदर मार्केट में वॉल्यूम नहीं होती, यानी कि दिसंबर 15 से लेके दिसंबर 30 तक आप कह सकते हो थोड़ा सा मार्केट शायद अच्छी ना रहे। लेकिन जनवरी जैसे ही स्टार्ट होता है वो टाइम होता है जहाँ पे ऑल्ट कॉइन के अंदर सबसे ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिली है। आप देख सकते हो यहाँ पे भी जो हमारी 2017-18 की साइकिल थी उसके अंदर भी बारह हज़ार पाँच सौ डॉलर से हम स्ट्रेट अवे सत्रह हज़ार डॉलर चले गए थे जनवरी के मंथ के अंदर। सेम अगर हम बात करें 2021 की साइकिल की, let us come to 2021 cycle, जहाँ पे हमने 69,000 डॉलर का फिलहाल हाई देखा। नवंबर का मंथ आप देख सकते हो, नवंबर का मंथ पॉजिटिव रहा। दोबारा दिसंबर का मंथ की अगर हम बात करें, लेट अस सी, ये एक्चुअल में वो टाइम है जहाँ पे हम ऑलरेडी हाई बना चुके हैं। हमें पिछले वाले चार्ट को देखना है। Let us go back. Okay, दिसंबर का मंथ जो है आपके सामने है। दिसंबर का मंथ जो है ऑलरेडी हाई गया। यहाँ से हम नवंबर के अंदर करीबन करीबन थे चौदह पंद्रह हज़ार डॉलर पे, और नवंबर एंड होने तक हम पहुंच गए बीस इक्कीस हज़ार डॉलर तक। यही दिसंबर के महीने की शुरुआत जो कि 20 से हुई, हम एंड करते हैं इसको ट्वेंटी नाइन थाउजेंड डॉलर्स पे। तो ये दोनों मंथ भी पॉजिटिव रहे। लेकिन उसके बाद आता है ऑल्ट सीजन का सबसे इंपॉर्टेंट सीजन जो कि मंथ होता है जनवरी, जिसके अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे भी बहुत ज़बरदस्त रैली ली और फर्स्ट वन वीक टेन डेज बहुत ज़बरदस्त मार्केट बढ़ी। चार पाँच दिन मार्केट गिरी, उसके बाद दोबारा मार्केट ने ग्रोथ ली, फिर थोड़ी सी मार्केट स्टेबलाइज हुई, थोड़ी सी गिरी और उसके बाद दोबारा से मार्केट ने ग्रोथ ली। तो जनवरी फरवरी मार्च हर बार पॉजिटिव रहा है। जनवरी फरवरी आप यहाँ पर देख सकते हो, मार्च भी यहाँ पे आप पॉजिटिव देख सकते हो। और उसके बाद जो क्रैश आया वो यूजुअली हमने देखा है अप्रैल और मई के मंथ में आता है। यहाँ पे आप अप्रैल में देख सकते हो, यहाँ पे हमारे को क्रैश देखने को मिला, मई के मंथ में हमारे को क्रैश देखने को मिला और उसके बाद जून भी बुरा रहता है। अप्रैल मई जून मंथ हमारे लिए थोड़ा बुरा रहता है, जुलाई ओके ओके एवरेज रहता है, वो भी मैं कहूँगा बुरी साइड पे ही रहता है। उसके बाद दोबारा से मार्केट रिकवर करती है। अगर आप 2021 की इस साइकिल को दोबारा से देखो तो हमने एक हाई बनाया सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स का, और सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स के बाद हम जनवरी फरवरी मार्च में अच्छे रहे, लेकिन उसके बाद अप्रैल में गिरे, मई में गिरा, जून में गिरी मार्केट, और यही सब 2017 की साइकिल में भी हुआ है। तो ये काफ़ी हद तक मैं इस बार की साइकिल में भी उम्मीद कर रहा हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे हमने अप्रैल के अंदर 2021 के अंदर मार्केट गिरी, मई के अंदर मार्केट गिरी, उसके बाद मार्केट स्टेबलाइज हुई, एक ही जगह पे चलती रही और जुलाई के एंड से हमने मार्केट ने दोबारा पिकअप करना शुरू किया और दोबारा हमने एक ऑल टाइम हाई बनाया। तो अब मैं एक ज़रूर कह सकता हूँ कि हम अगर प्रीवियस हिस्ट्री को देखें 2021 की चाहे 2017 की, दोनों के अंदर अक्टूबर मंथ जो है वहाँ से रैली अप आना शुरू होता है, जो कि इस बार भी हुआ है। मार्केट पॉजिटिव रहती है, जो कि इस बार भी हुई है। नवंबर मंथ के अंदर ज़्यादातर ऑल्ट कॉइन तो खास नहीं बढ़ते, लेकिन एक साल हमने देखा है बहुत ज़बरदस्त बढ़े और एक साल जो है एवरेज आउट रहे थे, जो कि मैंने आपको प्रीवियस हिस्ट्री के वीडियो के अंदर भी दिखाया था। तो मैं ये मानता हूँ कि नवंबर से मार्केट तो बहुत इंप्रूव हो जानी चाहिए। फर्स्ट टू डेज़ नवंबर के कई बार ख़राब भी गए हैं ताकि लोगों को मैनिपुलेशन करी जाए। और इस बार तो सबसे बड़ा रीज़न हो सकता है इलेक्शन का, जहाँ पे अगर ये बात आप पकड़ के चलना, अगर ट्रंप हार गया तो ये चार्ट्स और ये सारी चीज़ें ख़राब हो जाएगी और मार्केट जो है बहुत नेगेटिव साइड पे भी जा सकती है। तो इस चीज़ को अपने दिमाग में रखना, मार्केट के अंदर सब कुछ वैसा हो रहा है जो कि हिस्ट्री में होता है, लेकिन ये जो इलेक्शन है अगर ये फेवर में रहे तो वही चार्ट जो मैं बात कर रहा हूँ वो बिल्कुल वैसे ही चलेंगे जैसे चलने चाहिए या कि उससे भी बेटर हो सकते हैं। लेकिन अगर ट्रंप हार गया तो काफ़ी कुछ मार्केट में नेगेटिव साइड पे भी हो सकता है, उसको भी हमें को ध्यान में रखना है। आई रियली होप कि आप लोगों को ये आंसर तो समझ आ गया होगा। अक्टूबर नवंबर दिसंबर काफ़ी पॉजिटिव लग रहा है, जनवरी से मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा रैली लग रही है आने की। तो नवंबर दिसंबर के अंदर हम हो सकता है एक अच्छा हाई देख ले जो कि eighty five hundred thousand dollars का भी हो सकता है। और उसके बाद मार्च तक हम शायद उस लेवल तक पहुंच के दोबारा से गिरे और उसके बाद दोबारा से अक्टूबर नवंबर दिसंबर जो कि आएगा 2025 में, वहाँ बनाए हम अपना रियल ऑल टाइम हाई और उसके बाद आ जाएगी हमारी बियर साइकिल। बाकी गाइस मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आई रियली होप आप लोगों का क्वेश्चन का आंसर जो कि मेन है कि अभी हमारे को बी टी सी पचहत्तर हज़ार, एटी फाइव थाउजेंड, एक लाख डॉलर कब देखने को मिल सकता है। मैं कहूँगा नवंबर दिसंबर के अंदर हमारे को देखने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है इन लेवल्स को छूने के। इनफैक्ट अक्टूबर के मंथ के लास्ट तीन दिन के अंदर दस परसेंट की ग्रोथ देखी है, तो अगर वो भी हुई तो हम ऑल टाइम हाई को रीटेस्ट कर रहे हो सकते हैं। First two days of November ख़राब जाते हैं, जा सकते हैं इस बार भी, उसके बाद मार्केट इंप्रूव हो सकती है और ट्रंप जीत गया उसके साथ तो मार्केट और ज़्यादा इंप्रूव भी हो सकती है। बाकी गाइस वीडियो को लाइक करे बिना आगे मत जाना और एग्जिट स्ट्रैटेजी चाहिए, किस दिन करना है एग्जिट वो अगर चाहिए तो उस मैसेज में कमेंट बॉक्स में करना ताकि मैं प्लान आउट कर पाऊँ। और मैं वो वीडियो अभी नहीं बनाऊंगा फॉर श्योर, थोड़ा सा टाइम लूँगा, मार्केट बढ़ेगी, मार्केट के अंदर हम प्रॉफिट कमाएंगे, फिर हम उसके ऊपर पूरा काम करेंगे। बट येस, मेरे को काफ़ी हद तक कुछ चीज़ों का आइडिया है कि हमें एग्जिट कब करना चाहिए, तो वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। बाकी गाइस मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then bye bye, take care and have fun.